आज का यह वीडियो सेकंड पार्ट वीडियो है इसकी फॉर्स पार्ट अल्रड़ी अप्लोड हो चुकी है और जिसकी लिंक में आपको डिस्क्रॉप्शन वोक्स में ले दूँगी लास्ट वाली वीडियो में हमने वाइट वाली जो पोर्शन है। यह बनाना सीखा था। आज की वीडियो में हम देखनें गी कि इसे हम कैसे बनाएंगे तो चली वीडियो स्टार्ट कड़ते है अब हमने जो ओरइंज किलर का आउटल बनाएँ था IS यहां पर यह जो औरंज के लगखा wool देख रहा है यहां पर जो first wool है यहां पर तीन chain बनाएंगे जो की पहला double crochet होगा अब इसके बाद 5 chain बनाएंगे chain space के लिए अब इसके बाद जो नीचे की और दूसरा वाला लुप देख रहा है औरंज के लगखा वहां पर एक और double crochet बनाएंगे यह दीखे यह वाला इसके बाद 2 chain बनाएंगे और फिर जो next वाला लुप है वहां पर जो पहला वाला लुप है उसमें एक double crochet बनाएंगे इसके बाद 5 chain बनाएंगे फिर जो दूसरा वाला लुप है उसमें एक और double crochet बनाएंगे फिर से 2 chain देंगे और जो पहला वाला लुप है उसमें एक double crochet बनाएंगे फिर 5 chain बनाएंगे और दूसरे वाले लुप में फिर से एक double crochet बनाएंगे फिर दो चेन बनाएंगे और फ्रेंट इसी तरीके से यह वाला राउंड हम कंप्लीट करेंगे अब यह राउंड कंप्लीट हो चुका है तो मैं लास्ट यहां पर दो चेन दोंगी और जो पहले मैंने यहां पर चेन स्पेसिस बनाए थे वहाँ पर जो थोर्ड चेन है वहाँ पर काउंट करके एक स्लिप स्टिच दे देंगे अब इसके बाद तीन चेन बनाएंगे यह हमारा पहला डबल क्रुशे होगा अब यहां हमें देस डबल क्रुशे बनाना है यह मैं अभी तीसरा डबल क्रुशे बना रही हूँ यह चौथा यह पाँच छे साथ आठ नव और यह लास्ट वन दस अब जो नीचे की और जो वाइट पेटल बनाया था वहाँ पर जो थर्ड डबल क्रुशे है उसके ऊपर इस तरीके से एक सिंगल क्रुशे बना लेंगे अब इसके बाद जो नेक्स्ट वाला चेन स्पेस है पाँच चेन का जो चेन स्पेस दिया था उसमें दस डबल क्रुशे बनाएंगे बिना कोई चेन स्पेस दिये ये दो डबल क्रुशे बनाया ये तीसरा डबल क्रुशे ये चार पाच छे साथ आठ नाव और ये दस अब इसके बाद से जो नीचे क्योर पेटल बनाया है वहाँ पर जो थर्ड डबल क्रुशे है उसमें एक सिंगल क्रुशे बना लेंगे अब फिर से बिना कोई चेन स्पेस दिये फिर से यहाँ पर दस डबल क्रुशे बना लेंगे इसी प्रासेस को रिपीट करके ये वाला लेर कंप्लीट करेंगे यहाँ पर ये वाला राउंड मैं कंप्लीट कर चुकी हूँ तो अब लास्ट मैं नीचे की और जो फटल है वहाँ पर थर्ड डबल क्रुशे में इस तरीके से एक सिंगल क्रुशे दूँगे और बिना कोई चेन स्पेस दिये जो यहाँ पर हमने चेन बनाया था उसके थर्ड चेन में एक स्लिप स्टिच दे देंगे और इस बुल को यहीं कट कर देंगे अब इसका जो next layer है उसे बनाने के रहे मैं यहाँ पर औरबल क्रुशे बनाया था तो इसके पहले वाले डबल क्रुशे से मैं स्टार्ट करती हूं यह बुल को इस तरीके से लिया अब यहाँ पे हमें slip stitches बनाना है थोड़ा loose hand से करेंगे हम लोग ताकि यह जो petal है वो सिकडे नहीं हमने यहाँ पे 10 double crochet बनाया है तो 10 वर double crochet के ओपर हमें slip stitch बनाना है यह दीखें यह last double crochet पर मैंने slip stitch बनाया अब जहाँ पर हमने नीचे की वह एक single crochet बनाया था ठीक उसी जगर से एक और बार हम औरंज करर से एक single crochet बनाएंगे अब इसके बाद जो बाकी के petals हैं मतलब जो बाकी के double crochet हैं वहाँ पर भी हम ठीक पहले की तरह ही slip stitches बनाएंगे और इसे तरह के से यह वाली layer हम complete करेंगे अब यह वाली layer complete हो चुकी है अब मैं यहाँ पर तीन बार slip stitch दोंगी क्योंकि यहाँ पर तीन बार slip stitch देना बाकी था अब इसके बार हम यहाँ पर एक single crochet बनाएंगे और जहाँ से मैंने पहले start किया था slip stitch बनाना उसमें एक और बार मैं यहाँ पर slip stitch दोंगी और cut करने से पहले एक बार और slip stitch मैंने दिया है और यहाँ से हम इसे cut कर देंगे अब यह जो extra wool है हम इसी में ही इसे छिपा देंगे ताकि वो एक clear look दे यह वाली चीज मैंने आपको नीचे वाली portion में नहीं दिखाई थी क्योंकि मैं यह वाली चीज मेरे बाकि सारे वीडियो में बहुत बार रिपीट कर चुकी हूँ अब मैंने इसे यहाँ पर छिपा दिया है तो अब यह जो extra wool है अब इसे मैं cut करके हटा दूँगी अब मैं next layer को बनाने के लिए blue clear का use कर रही हूँ तो फिर से यहाँ पर एक note से start करेंगे अब जो green वाले portion में हमने orange किलर की outline बनाई थी वहाँ पर यह पीछे के तरफ जो loops बना है तो यह पहले वाले लूप में सबसे पहले तीन chain बनाएंगे जो कि यह पहला double crochet होगा अब इसके बार 6 chain बनाएंगे मैंने यहाँ पर 5 chain बनाए है लेकिन आप 6 chain बनाएं अब जो second वाला loop है वहाँ पर एक double crochet बनाएंगे अब तीन chain देंगे अब पहले वाले लूप में एक double crochet बनाएंगे अब यहाँ पर 6 chain बनाएंगे हम फिर second वाले लूप में एक और double crochet बनाएंगे अब यहाँ तीन chain देंगे और friends जिस तरीके से हमने नीचे बनाया था ठीक उसी तरीके से बनाएंगे यह हर एक step में एक एक करके increase होता जाएगा chain और friends इस तरीके से इस वाले round को हम complete कर लेंगे तो अब यह round मैं यहाँ पर complete कर चुकी हूँ यहाँ पर last तीन chain देने के बाद जहां से हमने start किया था उसके third chain में एक slip stitch दे देंगे इसके बाद अब यहाँ पर तीन chain बनाएंगे जो की पहला double crochet होगा अब यहाँ पर हम 11 double crochet बनाएंगे कि मैंने तीसरा double crochet बनाएंगे यह चौँ था यह पांच छे साथ आठ नुँ देस और यह गैरव इसके बाद जो हमने नीचे की और ग्रीन के लगा पिटल बनाया था वहाँ पर जो फिफ्थ वाला double crochet है वहाँ पर एक single crochet बना देंगे अब जब हम यहाँ पर crochet को insert करेंगे तो यह जो blue वाली जो line है वो crochet के ऊपर लेंगे अब इसके बाद बिना कोई chain space दिये फिर से 11 double crochet बनाएंगे यह मैंने तीसरा double crochet बनाया यह चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, देस, और यह ग्यारा अब फिर से नीचे की वो जो green color का petal बनाया था वहाँ पर जो fifth वाला double crochet है उसमें एक single crochet बना देंगे अब यहाँ पर फिर से मैं यह जो chain बनाई थी तीन chain का उसे मैं crochet के ऊपर ले रही हूँ ताकि जो single crochet हम बनाएंगे तो वो इसी में ही बन्द जाएंगे और वो अलक से ना देंगे अब फिर से यहाँ पर हम eleven double crochet बनाएंगे और friends इसे तरीके से यह वाला round हम complete करेंगे अब यह वाली layer यहाँ पर complete हो चुकी है तो नीचे की और जो पटल है वहाँ पर fifth वाले double crochet में इस तरीके से एक single crochet बनाएंगे इसके बाद बिना कोई chain space दिये जहाँ पर हमने chain बनाया था वहाँ पर third chain में एक slip stitch देंगे और इस round को close कर देंगे अब जो यह bull है इसको हम cut कर लेंगे अब इसके बाद मैं orange killer का outline दूंगी तो same पहले मैं यहाँ पर knot बना ली हूँ तो उसके बाद जो blue color का double crochet बनाया था वहाँ पर जितने भी double crochet है सबके ओपर हम slip stitch बनाएंगे यह देखे यह complete हो चुका है अब यहाँ पर जहाँ पर हमने पहले single crochet बनाया था ठीक उसी जगह पर एक और single crochet बनाएंगे और फ्रेंस इसी तरीके से मैंने यह वाला round complete कर लिया है अब यहाँ पर last मैं एक single crochet बना रही हूँ अब इसके बाद जहाँ से हमने orange वाला start किया था बनाना वहाँ पर एक और बार मैं slip stitch बनाऊंगे अब cut करने से पहले wool को एक बर और slip stitch बना रही हूँ आप इसे ज़्यादा times भी repeat कर सकते हैं मैंने यहाँ पर तीन बार repeat किया है अब इसके बाद मैं यहाँ पर इसे cut कर दोंगी तो देखे फ्रेंस यह वाला layer बनने के बाद यह कुछ ऐसा दिखता है next वाला layer बनाने के लिए मैं यहाँ पर blue कलर का यूज़ कर रही हूँ और यहाँ पर एक नौट से start करूंगी पहले वाले layer में जहाँ पर हमने orange कलर का outline बनाया था वहाँ पर जो single crochet बनाया था पीछे की और यह जो orange कलर का पहला बारा loop है यहाँ पर हम तीन chain बनाएंगे पहला double crochet के लिए अब इसके बाद यहाँ पर 7 बार chain बनाएंगे इसके बाद जो दूसरा वाला orange कलर का लूप है वहाँ पर एक और double crochet बनाएंगे इसके बाद हम यहाँ पर 4 chain बनाएंगे मैंने यहाँ पर 7 chain बनाया है लेकिन आप यहाँ पर 4 chain बनाएं क्योंकि हम एक एक chain हर एक layer में increase कर रहे हैं अब फिर सही यहाँ पर 7 बार chain बनाएंगे और नीचे की और जो यह orange कलर का लूप है वहाँ पर एक double crochet बनाएंगे फिर से यहाँ पर 4 chain बनाएंगे और फ्रेंस इसी तरिके से यह वाली layer को complete करेंगे अब यह वाली layer यहाँ पर बनके complete है तो मैं यहाँ last 4 chain देने के बाद जहाँ से मैंने start किया था उसके third chain में एक slip stitch देकर इस round को close कर दूँगे अब इसके बाद फिर से यहाँ पर 3 chain बनाऊंगी पहला double crochet के लिए अब हम यहाँ पर 13 double crochet बनाएंगे यह मैंने दूसरा double crochet बनाया यह 3 4 5 6 6 6 6 8 9 10 11 12 12 और इसके बाद जो हमने नीचे की और ब्लू कलर का पेटल बनाया था वहाँ पर जो 6 वाला double crochet है वहाँ पर एक single crochet बना लेंगे अब इसके बाद फिर से हम 13 times double crochet बनाएंगे इसके बाद वाली जो औरेंज किलर की बॉर्टर वाली वीडियो है मैं उसे नहीं बना रही हूँ क्योंकि गाइस मैंने उसा अल्रडी दिखा दिया है ग्रीन वाले और स्काइब्लू वाले के टाइम और वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा इसलिए मैं उसे नहीं बना रही हूँ तो इसके बाद मैं डारेट आपको next वाला पेटल दिखाऊंगे कि next वाला पेटल कैसे बनाएंगे अब मैं हाँ पे last वाला double crochet बना रही हूँ इसके बाद जो नीचे के और स्काइब ब्लू किलर का पेटल है उसके six वाले double crochet में एक single crochet बना लूँगे सो फ्रेंस इसी तरीके से इसी प्रासेस को रिपीट करके यह वाला लेयर हम complete करेंगे अब यह लेयर बन के complete है तो यहाँ पर मैं एक single crochet दोंगी six वाले double crochet में अब बिना कोई chain space दिये जहाँ पर हमने पहला double crochet बना था तीन chain बनाकर उसका जो third chain है वहाँ पर एक slip stitch देंगे और इस round को close कर देंगे मैं यहाँ पर एक और slip stitch दे रही हूँ बुल को cut करने से पहले अब मैं यहाँ पर इस बुल को cut कर दूंगी अब guys हम देखते हैं कि जो इसके बाद वाला section है उसे हम कैसे बनाएंगे उसको बनाने के लिए मैंने हाँ पर dark blue color का बुल का use किया है और फिर से मैं यहाँ पर not से ही start कर रही हूँ जो यह orange color का पहला वाला लुप है यहाँ पर मैं तीन chain बनाकर पहला double crochet बनाऊंगी अब इसके बाद 8 बार chain बनाएंगे मैंने यहाँ पर 7 बार बनाया है लेकिन आप 8 बार बनाएं क्योंकि यह chain जो हर एक layer में एक एक करके increase होता जाएगा अब यह जो second loop है यहाँ पर भी एक और double crochet बनाएंगे अब यहाँ पर 5 chain बनाएंगे अब फिर से जो बहला वाला orange है loop यह देखे यह वाला यहाँ पर एक double crochet बनाएंगे इसके बाद 8 chain बनाएंगे फिर से एक और double crochet बनाएंगे second वाले loop में अब 5 chain बनाएंगे और next वाले loop में जो पहला वाला loop होगा वहाँ पर double crochet बनाएंगे और friends इसे तरीके से यह वाले layer जो है वो हम complete करेंगे यहाँ पर यह layer complete हो चकी है तो अब मैं यहाँ पर last five chain बनाएंगे एक दो तीन चार पांच अब यहाँ पर जो मैंने पहला तीन chain बनाया था उसमें जो third chain है वहाँ पर एक slip stitch दे देंगे अब फिर से तीन chain देंगे जो के पहला double crochet होगा अब यहाँ पर हम double crochet बनाएंगे यहाँ पर हमें 15 double crochet बनाना है यह तीसरा double crochet बना रही है यहाँ यहार पांच छे साथ आठ ना दस गयार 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 12, 13, 14 और यह last 15 इसके बाद जो नीचे के और हमने पटल बनाया था उसका जो seventh double crochet है वहाँ पर एक single crochet बना लेंगे इसके बाद बिना कोई chain space दिए जो next वाला space है यहाँ पर यहाँ पर फिर से 15 double crochet बना लेंगे पर यहाँ पर बना लेंगे अब यहाँ complete हो चुकी है तो फिर से नीचे के और जो seventh वाला double crochet है उसे count करके वहाँ पर एक single crochet बना देंगे गाईज इसके बाद वाली भी जो वेडियो है जो orange color की border वाली मैं उसे upload नहीं कर रही हूँ आईए अब देखते हैं कि यह बनने के बाद कैसा दिखता है यहाँ पर यहाँ पर यह वाला round complete हो चुका है यहाँ पर last दो double crochet मैं और बनाऊँगी अब इसके बाद जो नीचे वाला पेटल है वहाँ पर जो 7th वाला double crochet है वहाँ पर एक single crochet बनाऊँगी अब बिना कोई chain space दिये जो 3rd chain है जहाँ समय स्टार्ट किया था जो 3rd chain है वहाँ पर एक slip stitch बना लेंगे और इस round को close कर देंगे अब इसके बाद एक और slip stitch दे रहे हूँ और इसके बाद मैं इस पूल को cut कर दोंगी तो फ्रेंज वाला जो layer है वो complete होने के बाद ये कुछ इस तरीके का दिखता है आज के वीडियो में बस इतना ही जो white वाला portion है जो है इसके उपर हम बनाएंगे उसे हम next वीडियो में देखेंगे झाल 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 झाल